Hello दोस्तों, मेरा नाम सुमित सिंह है और vigyankagyan में मैं आपका स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, आज मैं आपके सामने class 10th जो कि इस बार आपका बोर्ड का एग्ज़ाम होना है, तो उसके सिलेबस का मैं डिटेल में आपको बताने जा रहा हूं और video को अंत तक देखिएगा ताकि एग्जैक्टली आपको पता चले इस बार चैप्टर्स कैसे आ रहे हैं और क्या-क्या टॉपिक्स हैं जो उनके मेन टॉपिक्स रहेंगे। फ्रेंड्स, जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पर आपके पास ये टोटल 5 यूनिट्स को इन्होंने डिवाइड किया है। इंटरनल असेसमेंट का 20 नंबर है और टोटल 80 नंबर का आपका पेपर होगा। ग्रैंड टोटल 100 हो गया। Chemical substances, nature and behaviour 25 marks का है, वर्ल्ड ऑफ लिविंग 25 का है, नेचुरल फिनोमेना 12 मार्क्स का है, इफेक्ट ऑफ करंट 13 मार्क का है और नेचुरल रिसोर्सेज 5 मार्क्स का है। सो, सबसे पहले हम लोग डिस्कस कर रहे हैं chemical substances, nature and behaviour. देखिए फ्रेंड्स, पहला चैप्टर जो कि केमिकल रिएक्शन इक्वेशन है, उसमें महत्वपूर्ण क्या चीज़ें हैं जो हमें पढ़नी चाहिए, ज़रूर पढ़नी चाहिए। जैसे हमें केमिकल इक्वेशंस की समझ होनी चाहिए, हम लोग बैलेंसिंग कैसे कर सकते हैं, बैलेंस्ड केमिकल इक्वेशन होता क्या है, अगर हमारे पास कोई अनबैलेंस्ड आ गया है तो किस मेथड के ज़रिए हम उसको बैलेंस करेंगे। तो हमारे पास कुछ ऐसे क्वेश्चंस आएंगे जैसे, अ, सपोज लिखा हुआ है N A two S O four plus S two O something and कोई रिएक्शन हो रहा है, तो यहाँ पे जो प्रोडक्ट बन रहा है उसके साथ क्या लगेगा। ये हालांकि ये डिटेल में इसकी video आपको चैनल पे मिल जाएगी, बड़े आराम से आप इस चैप्टर के एक एक टॉपिक वाइज video देख सकते हैं। तो ये बहुत ज़रूरी है कि हम बैलेंसिंग कैसे करें। टाइप्स ऑफ केमिकल रिएक्शन ज़रूर पढ़ेंगे आप, जिसमें से कि आपको combination, decomposition, displacement, double displacement, precipitation, endothermic, exothermic, oxidation, reduction, इसके डेफिनेशन से याद रख लेंगे और एक एक एग्जाम्पल पक्का आपको 2-3 नंबर इससे पक्का मिल जाएगा, आराम से, बड़े आराम से आपको मिल जाएगा। एसिड बेसिस सॉल्ट्स की बात करें तो इसमें सबसे पहले मतलब H plus ion, O H minus ion का क्या कॉन्सेप्ट होता है, मतलब एसिड्स क्यों एच प्लस आयन देते हैं, बेसिस क्यों एच माइनस देते हैं, ओ एच माइनस आयन देते हैं, इसको आपको समझना पड़ेगा। फिर जनरल प्रॉपर्टीज़ एसिड की क्या होती है, physical properties, chemical property, bases के क्या केमिकल फिजिकल प्रॉपर्टीज़ होती हैं, सॉल्ट्स कितने प्रकार के होते हैं, हमारे डेली लाइफ में कौन-कौन से सॉल्ट यूज़ होते हैं, ये सब चीज़ें। इसके अलावा <clears throat> जैसे कि पीएच स्केल पे हम लोग कैसे कैसे किन चीज़ों का नापते हैं, कुछ महत्वपूर्ण चीज़ों का पीएच भी आपसे पूछा जा सकता है। इस पीएच का हमारे डेली लाइफ में क्या यूज़ है, जैसे कि sodium hydroxide, bleaching powder, baking soda, आपका washing soda, plaster of Paris, इसकी डेफिनेशन और इसको हम कैसे बना सकते हैं, ब्राइन क्या होता है, उसके बाद इन सब के केमिकल नेम क्या है, केमिकल फार्मूला क्या है, ये सब चीज़ें आप पढ़ेंगे। मतलब बड़े आराम से एक दिन में आप चाहेंगे तो एक चैप्टर कवर कर लेंगे बहुत आराम से। और मैं आपको सिलेबस को कैसे डिवाइड करना है, कितना कितना कैसे कैसे करके पढ़ना है, ये अगली video में बनाऊंगा। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। नेक्स्ट फ्रेंड्स, आपके सामने है properties of metal non metal, वो आप बहुत अच्छे से पहले भी आपने क्लास सेवन्थ एट्थ में भी पढ़ा है उसको। रिएक्टिविटी सीरीज़ आप बहुत अच्छे से पढ़ लेंगे।
आयनिक कंपाउंड की क्या प्रॉपर्टीज़ होती हैं, कोरोजन क्या होता है, उसको हम कैसे प्रिवेंट करते हैं, मेटलर्जिकल प्रोसेस क्या होते हैं, किससे हम लोग मेटल्स को चीज़ उनके कंपाउंड से अलग करते हैं। कार्बन कंपाउंड की अगर बात करें तो कार्बन कंपाउंड में कोवेलेंट बॉन्डिंग क्या होती है, वर्सेटाइल नेचर ऑफ कार्बन क्या है जिसमें कैटनेशन वगैरह ये सब सारी चीज़ें आती हैं, वो सब आप अच्छे से पढ़ेंगे। होमोलोगस सीरीज़ क्या होता है, मतलब हम नोमेनक्लेचर कैसे करते हैं कार्बन कंपाउंड का जिसमें अलग अलग तरह के फंक्शनल ग्रुप हों, चाहे जैसे अल्कोहल की बात करें तो मिथेनॉल, प्रोपेनॉल, इथेनॉल इस प्रकार से, या कीटोन में जैसे आप मान के चल सकते हैं कि जैसे <clears throat> मिथेनोन हो गया, आपके कीटोन हो गया, वो नहीं लगा रहेगा इसमें। फिर इसके बाद जैसे मेथेनल, इथेनल, प्रोपेनल, ब्यूटेनल यानी कि अल्डिहाइड, फिर अल्केन्स जैसे कि मीथेन, फिर अल्काइंस यानी मिथाइंस, इस सब के बीच की अंतर को आप समझेंगे। सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन, अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन में क्या अंतर होता है, डिटेल में चैनल पे सारी वीडियोस उपलब्ध हैं, तो कहीं आपको कोई दिक्कत नहीं है। और इसके बाद कुछ कार्बन कंपाउंड की केमिकल प्रॉपर्टीज़ आपको पढ़नी पड़ेगी। इथेनॉल, इथेनॉइक एसिड की केवल प्रॉपर्टीज़ और यूजेस पढ़ना है, बहुत ज़्यादा डिटेल नहीं कि इथेनॉल की क्या प्रॉपर्टीज़ होती हैं, क्या यूजेस होते हैं, इसको आपको अच्छे से पढ़ना है। सोप्स और डिटर्जेंट क्या होते हैं। खास बात यह है कि एक बड़ा चैप्टर और मतलब बच्चों के हिसाब से थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड भी पीरियोडिक क्लासिफिकेशन ऑफ एलिमेंट इस पर हटा दिया गया, तो केमिस्ट्री का सिलेबस बहुत आराम से आप 4 से 5 दिन में कवर कर सकते हैं। और हम लोग 30 डेज़ का एक चैलेंज भी लेकर के आ रहे हैं जिसमें हम ये सिलेबस आपको कवर करके देंगे। फ्रेंड्स, इसके बाद बात करते हैं हम लोग वर्ल्ड ऑफ लिविंग के, जिसमें हम लोग न्यूट्रिशन, रेस्पिरेशन, ट्रांसपोर्टेशन, एक्सक्रीशन ये सब पढ़ेंगे एनिमल्स में और प्लांट में कैसे कैसे होता है। फिर कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन में हम लोग ट्रॉपिक मूवमेंट पढ़ेंगे, इंट्रोडक्शन, क्या प्लांट हार्मोन्स कितने प्रकार के होते हैं, किन किन का क्या फंक्शन है, एनिमल्स में क्या होता है, जैसे नर्वस सिस्टम में वॉलेंट्री, इनवॉलेंट्री और रिफ्लेक्स एक्शन क्या होता है। मतलब वॉलेंट्री वही आपने पढ़ा भी होगा कि मतलब जो हम अपनी इच्छा से जो भी हम काम करते हैं, वॉलेंट्री इनवॉलेंट्री जो जिस पे हमारा कंट्रोल नहीं होता, जैसे हार्ट बीट वगैरह। रिफ्लेक्स एक्शन जैसे कोई चीज़ होती है, सपोज गर्म चीज़ छूते ही हमारा हाथ पीछे चला जाता है, तो ये सब रिफ्लेक्स एक्शन है। इसके अलावा केमिकल कोऑर्डिनेशन, एनिमल हार्मोन्स, हमारे हार्मोन्स के विषय में आपको पढ़ना है। रिप्रोडक्शन में एनिमल्स और प्लांट्स के सेक्सुअल एसेक्सुअल को आपको अच्छे से पढ़ना है। और रिप्रोडक्टिव हेल्थ, जैसे कि हम लोग फैमिली प्लानिंग के लिए क्या-क्या मेथड्स अपना सकते हैं और क्यों ज़रूरत है फैमिली प्लानिंग की। आपको भी पता है कि हमारे देश की आबादी चाइना से भी आगे जा रही है धीरे धीरे, फ़िलहाल तो कम है लेकिन आने वाले सालों में हम चाइना से भी ऊपर होंगे। और सेफ सेक्स क्या होता है, मतलब एच आई वी एड्स क्या है, मतलब हम वुमेन के हेल्थ को कैसे, मतलब उनका क्या क्या है प्रॉपर, उनको हाइजीन या ये सब सारी चीज़ें। खैर, हेरिडिटी इवोल्यूशन की बात करें तो इसमें मेंडल्स के कॉन्ट्रीब्यूशंस को आपको बेसिकली पढ़ना है। Law of inheritance of traits, sex की डिटर्मिनेशन कैसे होती है, और बाकी एवोल्यूशन वगैरह हटा दिया गया, तो इसको थोड़ा सा अच्छे से मतलब मेंडल्स के लॉ को आप पढ़ लेंगे तो समझ लीजिए आपका हेरिडिटी ख़त्म है, एवोल्यूशन को तो पूरा हटा ही दिया गया लगभग। अब आते हैं नेचुरल फिनोमेना में। फ्रेंड्स, इसमें आपको लाइट चैप्टर अच्छे से पढ़ लेना है, स्फेरिकल मिरर्स के विषय में अच्छे से आपको पढ़ लेना है, फिर स्फेरिकल लेंसेज के विषय में अच्छे से पढ़ लेना है, हमारे आँख का क्या फंक्शन होता है उसको पढ़ लेना है, हमारे आँख की कौन-कौन सी बीमारियाँ होती हैं और उनको हम कैसे सही कर सकते हैं, और हमारे आँख की इन डिजीज़ में या डिफेक्ट्स में किस प्रकार से ये स्फेरिकल मिरर लेंसेज का क्या रोल होता है, ये सब सारी चीज़ें। इसके अलावा dispersion of light, scattering of light, application in daily life, ये सब सारी चीज़ें इनका ये थोड़ा सा हम लोगों का जैसे रेनबो उनबो का कॉन्सेप्ट थोड़ा सा पढ़ना होगा। फिर बात करते हैं इफेक्ट ऑफ करंट की, तो इलेक्ट्रिक करंट है, पोटेंशियल डिफरेंस है, इलेक्ट्रिक का मतलब ये है, क्या कहते हैं, ओम्स लॉ है, रेजिस्टेंस है, रेजिस्टिविटी है, फैक्टर्स कौन-कौन से होते हैं जिन पे किसी कंडक्टर का रेजिस्टेंस मतलब जो होता है डिपेंड करता है, सीरीज़ कनेक्शन क्या होती है आपने पढ़ा भी होगा, जैसे हम लोग सीरीज़ में रजिस्टर्स को जोड़ते हैं R is equal to R one plus R two plus R two plus R three plus R four, ऐसे करके जो सीरीज़ में चलता है। फिर पैरेलल में मतलब one upon R is equal to one upon R one plus one upon R two plus one upon R three, तो ये एक सीरीज़ और पैरेलल कनेक्शन के विषय में हमको पढ़ना है। हीटिंग इफेक्ट यानी कि H is equal to I square R T वाला फार्मूला, उसको अच्छे से कैसे उसका एप्लीकेशन है हमारे डेली लाइफ में। इसके अलावा इलेक्ट्रिक का पावर हम कैसे कैलकुलेट करते हैं, मान लीजिए आपके पास ऐसे क्वेश्चन आ जाएगा कि एक 200 वाट का बल्ब है, दिन भर में 8 घंटे यूज़ होता है, तो एक महीने में कितना बिजली ड्रॉ करेगा, ये सब। इसके अलावा रिलेशंस क्या हैं, जैसे कि पावर में, फिर से पोटेंशियल डिफरेंस में, वोल्ट में और बाकी इन सब चीज़ों में क्या-क्या रिलेशन है, रेजिस्टेंस से करंट का क्या रिलेशन है। मैग्नेटिक इफेक्ट की बात करें तो मैग्नेटिक फील्ड क्या होती है, मैग्नेटिक फील्ड लाइंस क्या होते हैं, फिर, अ, magnetic field due to a current carrying coil या सोलेनॉइड को अच्छे से पढ़ लेना है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन अच्छे से पढ़ लेना है, फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल आपको अच्छे से पढ़ लेना है, डायरेक्ट करंट वगैरह अच्छे से पढ़ लेना है, advantage of AC over DC, ये सब सारी चीज़ें कि मतलब क्या-क्या डीसी से एडवांटेज मिलता है हम लोगों को एसी में। फिर नेचुरल रिसोर्सेज की बात करें तो इसमें हम लोगों को ecosystem, environmental problem, ozone depletion, waste production के solution, biodegradable non biodegradable substances के विषय में अच्छे से हम लोगों को पढ़ लेना है। फ्रेंड, इसके साथ ही साथ मैं आपको ये भी बता दूँ कि जो हमारा प्रैक्टिकल होगा बेसिकली वो जो जो चीज़ें हमारे टॉपिक में हैं, जैसे कि मान लीजिए कि आपको पीएच फाइंड आउट करने के लिए दिया जा सकता है, कई सारी चीज़ें होंगी, उनमें आपको पीएच पेपर या यूनिवर्सल इंडिकेटर दे दिया जाएगा और आपसे पूछा जाएगा कि इसका पीएच फाइंड आउट करिए, ये हो सकता है। इसके अलावा प्रॉपर्टीज़ ऑफ एसिड और बेसिस के लिए आपको कुछ लिटमस सोल्यूशन और कुछ मेटल नॉन मेटल ये दिए जाएँगे ताकि आप उसको अच्छे से कर सकें। इसके अलावा कॉम्बिनेशन रिएक्शन आपको दिखाना पड़ सकता है, डिकम्पोजिशन, डिस्प्लेसमेंट, डबल डिस्प्लेसमेंट, इन सब सारी चीज़ों को दिखाया जा सकता है। क्विक लाइम पे वाटर का क्या इफेक्ट होता है, फेरस सल्फेट क्रिस्टल है, मान लीजिए F A two S O four जो होता है उस पर हीट का क्या इफेक्ट है, iron L captain copper sulphate solution यानी कि F E plus C U S O four वाला आपको दिखा देना है। इसके अलावा फ्रेंड्स आपको सॉल्ट सोल्यूशन में आपको ये देखना है कि किन किन मेटल्स का सॉल्ट सोल्यूशन में क्या क्या एक्शन होता है। तो इस तरह से बहुत सारे प्रैक्टिकल्स हो सकते हैं आपके पास। और ओवरऑल प्रिस्क्राइब बुक जो है वो N C E R T publication की है, text book for class 9 10 जो भी आपके यहाँ पर आप इसमें पढ़ेंगे तो इसमें आपको बहुत सारे आपको ऑलरेडी प्रैक्टिकल्स के लिए मिल जाएगा कि हमें प्रैक्टिकल में क्या करना है। सो, अब हम बात करते हैं क्वेश्चन पेपर के डिज़ाइन का। तो डेमोन्स्ट्रेटिव जो नॉलेज और अंडरस्टैंडिंग है 46% अकेला ही है। मतलब सीधे सीधे बात यह है, इसका अगर हम सरल भाषा में अगर इसको हम लोग कहें तो इसका मतलब ये है कि जैसे किसी चीज़ को डिफाइन कैसे करना है, डिस्क्राइब कैसे करना है, समराइज़ कैसे करना है, उसकी आइडेंटिफिकेशन कैसे होगी, तो ये सब होता है कि जैसे आपको कोई चीज़ दे दिया गया तो आप कैसे बताओगे कि ये क्या चीज़ है, एक्स है, कोई चीज़ है वाई से टकरा के जेड बन रही तो वो एक्स क्या है, वाई क्या है, जेड क्या है, तो ये थोड़ा बहुत आपको नाम वगैरह ये सब बताना। फिर इसके बाद कॉन्सेप्ट की बात करनी है कि आप चीज़ों मतलब जैसे आपके पास किसी चीज़ की नॉलेज या कॉन्सेप्ट कैसी है कि मतलब आप किसी चीज़ को कैलकुलेट कैसे करते हैं, एक्सप्लेन कैसे करते हैं, अंतर कैसे, मान लिया आपसे पूछ दिया आपसे एग्ज़ाम में कि आप ये बताओ कि आयनिक बॉन्ड और कोवलेंट बॉन्ड में क्या अंतर होता है, तो ये सब चीज़ें आपके नॉलेज और कॉन्सेप्ट बेस्ड होती है। अब इसके अलावा वो जो फार्मूलाज वगैरह हैं या एनालाइज करना, किसी चीज़ को क्रिएट करना, इंटरप्रिटेशन करना, उसमें चीज़ों को एग्जामिन करना, तो ओवरऑल फ्रेंड्स मुझे ऐसा लगता है कि आपको पूरा पूरा ध्यान देना है कि आपकी कॉन्सेप्ट नॉलेज जो भी है वो प्रॉपर रहे, क्योंकि मैं ये मान के चलता हूँ कि इस बार साइंस का 70% आपके कॉन्सेप्ट बेस ही होगा और काफ़ी अच्छा होने वाला है। उम्मीद करता हूँ ये video आपको पसंद आई होगी और जल्दी ही आप हमारे चैनल के साथ जुड़ जाएंगे। और इसके साथ ही साथ आपसे मैं बड़े मुस्कुराते हुए एक शब्द कहना चाहूँगा कि बच्चों बिल्कुल डरने की ज़रूरत नहीं, अगले 30 दिन में हम आपके साथ हैं और हम आपको बताएंगे 30 दिन में पढ़ना कैसे है और क्या-क्या पढ़ना है। एंड don't worry, हम आपको सजेशंस देंगे। आप चैनल को प्रमोट करिए, आप हमारे चैनल को सपोर्ट करिए, क्योंकि आप स्टूडेंट्स ही हैं जो हमें आम टीचर से खास टीचर के, अ, मतलब दौर पे, मतलब तौर पे समाज के सामने ला सकते हैं। तो प्लीज़ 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 बच्चे लोग प्लीज़ सपोर्ट करिए ताकि ये जर्नी यादगार रहे। Thank you, मिलते हैं अगली video में।